दोस्तों, एक ऐसा NBFC जो कि टोटली इलीगल टाइप का काम कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, जो कि आप लोगों को जानना ज़रूरी है। अगर आप लोग ये वीडियो नहीं देखते हो तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा जो है मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है। तो सभी से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि वीडियो जो है पूरा देखिए, बिना स्किप किए हुए आप लोगों को देखना है, तभी आप लोगों को जो है इन्फॉर्मेशन सही मिलेगा। अगर आप लोगों ने भी इस एप्लीकेशन से लोन लिया है तो आप लोगों के साथ भी ये चीज़ हो सकता है। बहुत सारे ऐसे सब्सक्राइबर दोस्त के साथ भी हुआ है, इसलिए मैं आपके साथ ये शेयर कर रहा हूँ ताकि आप लोगों के साथ भी ये ना हो। अगर होता है तो आप लोगों को क्या करना है इसके लिए। दोस्तों, अगर आप लोग नए हो, सब्सक्राइब बटन अभी तक प्रेस नहीं किए हो तो सभी से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि सब्सक्राइब बटन जल्द से जल्द प्रेस कर दीजिए, ताकि आने वाले इस तरीके का लोन रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन जब भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। दोस्तों, अगर आप लोग pocketly लोन एप्लीकेशन से लोन लेते हो तो वहां पर ऐसा चीज़ अभी के टाइम में कर रहे हैं कि आप लोग देखने के बाद मतलब सोच सोचोगे कि ये चीज़ भी ये लोग कर सकता है। टोटली इलीगल कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं कि आप लोग जब लोन लेते हो, लोन लेने के टाइम एक video kyc वो लोग लेते हैं आप लोगों से, कि वहाँ पे बुलाया जाता है कि आप जो भी लोन ले रहे हो उसको जो है टाइमली चुकाओगे। ये इस तरीके का जो है एक video kyc वो लोग ले लेते हैं जब आपको लोन प्रोवाइड करते हैं। अब वो video kyc क्या कर रहे हैं, सभी आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट पर फॉरवर्ड कर रहे हैं। जैसे कि आप लोगों को स्क्रीनशॉट्स में दिख रहा है कि जो video kyc है वो जो है कॉन्टैक्ट लिस्ट पे भेजने का धमकी दे रहा है। तो आप लोगों को ये समझना है कि ये जो है NBFC है, पहले NBFC इस तरीके का कामकाज नहीं करता था, जितना भी परेशानी हो जाए कुछ नहीं करता था, लेकिन अभी के टाइम में फर्जी लोन एप्लीकेशन हट गया है, लेकिन ये NBFC फर्जी लोन एप्लीकेशन जिस तरीके से परेशान करता था इंसान को, उसी तरीके से ये लोग भी सेम चीज़ें कर रहे हैं। अब मेन चीज़ क्या है, यहाँ पे फर्जी लोन एप्लीकेशन के साथ क्या NBFC भी जो है हाथ मिला लिया है इसके साथ, इसलिए क्या ये लोग इस तरीके का चीज़ें कर रहे हैं? क्योंकि आरबीआई के गाइडलाइंस में ये साफ तौर पे लिखा है कि कोई भी अगर लोन लेता है, डिफॉल्ट करता है, तो वहां पर कोई भी लोन एप्लीकेशन किसी का कॉन्टैक्ट लिस्ट पर कॉल नहीं कर सकता, किसी भी फ्रेंड सर्कल को कॉल नहीं कर सकता। आरबीआई में साफ तौर पे जो है गाइडलाइंस दिया हुआ है, लेकिन फिर भी ये लोग कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इन लोगों के पास और कोई चारा है ही नहीं, बचा ही नहीं है। इन लोगों के पास ये देख रहे हैं कि भाई मेरे के पास पैसा फंसा हुआ है, मेरे को भाड़ में जाए आरबीआई, भाड़ में जाए सब कुछ, अभी जो है मेरे को पैसा उठाना है, जो होगा बाद में देखा जाएगा, आरबीआई अगर कुछ बोलने आएगा तब हम लोग देख लेंगे। तो ये सब चीज़ें जो है ये लोग सोचते हैं और ये सब चीज़ें करते हैं। तो आरबीआई के तरफ से गाइडलाइंस दिया हुआ है, फिर भी ये NBFC जो है अपना मनमानी कर रहे हैं। फर्जी लोन एप्लीकेशंस की तरह ही ये लोग कामकाज कर रहे हैं। जिस तरीके से पहले ये NBFCs इस तरीके का काम नहीं करता था, ये सब आप लोगों को जो इन्फॉर्मेशन ये सब चीज़ें कर रहा है, ये NBFCs का जो भी अभी टेक्निक्स न्यू अपना रहे हैं कि आपको फ़ोन करके धमकी देना, कॉन्टैक्ट लिस्ट हैक कर लेना, कॉन्टैक्ट लिस्ट पे जो है फोटो मॉर्फ करके भेजने का धमकी देना, ये कहाँ से सीखा ये लोग? फर्जी लोन एप्लीकेशन वालों से। ठीक है, ये पहले ऐसा नहीं करता था। जब से ये फर्जी लोन एप्लीकेशन आया था तब से ये लोग शुरू किया है, बोल रहे हैं कि भाई इतना परेशान मतलब न्यूज़ में आ रही है ना सब चीज़ें, कि न्यूज़ में आ रहा है कि ये सब जो भी है फर्जी लोन एप्लीकेशन ये कर दिया, फर्जी लोन एप्लीकेशन ये कर दिया, इससे जो है इतना लाख रुपए उनके पॉकेट से निकाल लिया। अब ये लोग जो है एनबीएफसी टोटली जो है ये लोग समझ गए कि भाई इतना प्रॉब्लम ये लोग क्रिएट कर रहे हैं, जो तीन हज़ार का लोन है वो तीन लाख तक जो है देने के लिए तैयार है या फिर दे दे रहा है, तो ये लोग हमारा पैसा क्यों नहीं देगा? तो चलो भाई हम लोग भी शुरू करते हैं ना ये सब चीज़ें। लेकिन शुरू एनबीएफसी किस तरीके से कर सकता है ये आप लोगों को समझना है। ये जो भी video kyc भेज रहा है ये टोटली इलीगल है। अगर आप लोगों के पास भी इस तरीके का चीज़ें आता है, आप लोगों को भी भेजता है, तो आप लोगों को करना क्या है, सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़, अगर कोई भी आपको इस तरीके का चीज़ें भेजता है वहाँ पे तो साफ तौर पे मेंशन करेगा कि हम इस लोन एप्लीकेशन से बोल रहे हैं, आपका ये चीज़ है मेरे पास, आपको ये मैं फॉरवर्ड कर रहा हूँ, आपकी फैमिली को फॉरवर्ड कर रहा हूँ, आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट पे फॉरवर्ड कर रहा हूँ। तो एक ही चीज़ यहाँ पे मतलब बचा एक ही चीज़ है, वो क्या है? वो है आरबीआई को जो है टैग करना ट्विटर पे। तो आप लोगों के पास अगर इस तरीके का मैसेज आता है जो कि स्क्रीनशॉट्स में आप लोगों को दिखाया था पहले, फिर भी दिखा दे रहा हूँ यहाँ पे, तो वहाँ आप लोगों को ये स्क्रीनशॉट इस तरीके लेना है और आरबीआई में टैग कर देना है, कंपनी के साथ आरबीआई को टैग करना है, कंपनी का ऐसे ही ढीला हो जाएगा, ठीक है। वो लोग बोलेंगे नहीं नहीं हम लोग ऐसा नहीं करते, हम लोग शरीफ है, ऐसा मतलब बैड प्रैक्टिसेस हमारा करते ही नहीं, कोई एजेंट भी नहीं करते, मतलब डिनाई कर देगा टोटली। लेकिन आप लोगों को जो है ये आरबीआई को भी दिखाना है कि आप लोगों के अंदर जो है रहकर भी ये लोग इस तरीके का काम कर रहे हैं, टेक सम एक्शन। तो ये चीज़ जो है आप लोगों को आ, मैंने बोला कि इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि ये जो है बहुत ख़राब चीज़ है कि आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन दूसरों के साथ शेयर करना टोटली इलीगल है, क्योंकि आपका प्राइवेसी लीक कर रहे हैं, ठीक है। कोई भी लोन एप्लीकेशंस को आप लोग अपना इन्फॉर्मेशन शेयर करते हो, वो दूसरे के साथ ये लोग ये सब चीज़ें शेयर कर देते हैं, टोटली इलीगल होता है। तो सभी से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि अगर आप लोग इस तरीके का चीज़ें फंसते हो, आप लोग देखते हो इस तरीके की चीज़ें, तो आरबीआई में ट्विटर में हैंडल में जाके आप लोग टैग करो, ट्वीट करो। ट्विटर ही एक ऐसा जगह है जो कि इंस्टेंट आपको रिप्लाई मिलेगा, बाकी जो है बाद में आप लोगों को जो होगा देखा जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आई होप कि इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को इन्फॉर्मेशन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट मिला होगा, और वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों, सब्सक्राइब बटन प्रेस करना ना भूले। तब तक के लिए चलते टाटा बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।